हेलो दोस्तों, हम लोग आज Electric Field इंटेंसिटी पढ़ेंगे due to a dipole at its equatorial point पे हम लोग आज के डेरिवेशन करने वाले हैं Electric Field की। जी हाँ दोस्तों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, चीज़ों को समझते हैं। इक्वेटोरियल पॉइंट क्या होता है। हमने एक नेगेटिव चार्ज ले लिया, एक पॉजिटिव चार्ज ले लिया, उन दोनों के बीच में सेपरेशन ले लिया दोस्तों टू एल। सेंटर से डिस्टेंस ली तो इधर एल हो गई, इधर एल हो गई। सेंटर से हमें सी पॉइंट पे कैलकुलेट करना है जो कि आर डिस्टेंस पे है। ये वाली डिस्टेंस और ये वाली डिस्टेंस दोस्तों इक्वल होगी। एक्स मान लेते हैं, एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, root L square plus R square हो जाएगी। दोस्तों यहाँ पे नेगेटिव चार्ज जो है Electric Field को अपनी तरफ बुलाएगा और पॉजिटिव चार्ज Electric Field को दूर भेजेगा। हमने दो चार्जेस, हमने दो Electric Field यहाँ पे मान ली, दो चार्जेस मान ली, तो दो Electric Field हमें सपोज करनी पड़ी, that is E one and E two. दोस्तों सबसे पहले हम चीज़ों को यहाँ पे समझ लेते हैं। ई वन की डायरेक्शन ये है, ई टू की डायरेक्शन ये है, इन दोनों का रिजल्टेंट कहीं यहाँ जाएगा। मान लेते हैं ये एंगल थीटा होगा तो ये वाला एंगल भी थीटा होगा क्योंकि ई वन और ई वन ई टू का मैग्नीट्यूड सेम होगा। सर मैग्नीट्यूड सेम क्यों है? क्योंकि डिस्टेंसेस सेम है, सिर्फ डायरेक्शन अपोजिट होगी क्योंकि यहाँ पे चार्जेस का मैग्नीट्यूड डिफरेंट है। चार्जेस का लाइक मैग्नीट्यूड अपोजिट है, मतलब नेगेटिव है तो दूसरे का पॉजिटिव है। चलिए इसको कंपोनेंट करेंगे दोस्तों तो ये क्या हो जाएगा, ई वन कॉस थीटा। इसका कंपोनेंट करेंगे तो ई वन साइन थीटा हो जाएगा क्योंकि जिधर थीटा होता है उधर कॉस कंपोनेंट आ गया ई वन का और इधर आ गया ई वन का साइन। सेम दोस्तों यहाँ पे हम ई टू के कंपोनेंट करेंगे तो जिधर थीटा होता है उधर होता है कॉस थीटा, तो ई टू कॉस थीटा, इसके परपेंडिकुलर में हो जाएगा ई टू साइन थीटा। दोस्तों ई वन और ई टू का मैग्नीट्यूड सेम है तो अपोजिट डायरेक्शन में मैग्नीट्यूड सेम है, इसलिए वो दोनों एक दूसरे को क्या करेंगे, कैंसिल करेंगे। नेट Electric Field कितना आएगा, नेट Electric Field आएगा E one cos theta plus E two, exactly E two cos theta, तो E one plus E two cos theta आ जाएगा नेट Electric Field. अब खैर अब ई वन और ई टू की वैल्यू निकालना हम लोग सीखते हैं दोस्तों। ई वन के लिए हम ई टू के लिए दोनों के लिए देखेंगे। ई वन हमने मान लिया किसके थ्रू, क्यू, पॉजिटिव क्यू के लिए। पॉजिटिव क्यू के लिए डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, बी सी हो जाएगी, तो K Q by B C square. K Q B C का मतलब हो गया एक्स, बी सी का मतलब यहाँ पे हम पहले देख चुके हैं एक्स हो जाएगा। एक्स का स्क्वायर करेंगे रूट हट जाएगा, root R square plus L square हो जाएगा। मित्रों अगर हम नेगेटिव क्यू के लिए देखेंगे बिल्कुल सेम रहेगा एक्सेप्ट it direction. Direction के ऊपर हम पहले डिस्कशन कर चुके हैं। ई वन और ई टू का डिस्टेंस सेम है, सब कुछ सेम है, इसलिए दोनों का मैग्नीट्यूड इक्वल होगा। रिजल्टेंट लेने के बाद हम पहले देख चुके हैं जो Electric Field की नेट मैग्नीट्यूड आएगी वो आएगी E one cos theta plus E two cos theta. Direction यहाँ पे माइनस आई क्यों लिया दोस्तों, क्योंकि नेट Electric Field इस डायरेक्शन में है जो कि नेगेटिव एक्स में है, नेगेटिव एक्स का मतलब माइनस आई। तो यहाँ पे आप हर पॉइंट पे देख सकते हैं, हर जगह नेगेटिव आई डायरेक्शन लिए तो आप बिल्कुल भी कंफ्यूज इससे नहीं होंगे। हम ई वन और ई टू बराबर है तो इसको हमने two E one cos theta लिख दिया, ई वन और ई टू की जगह पे हमने ई वन लिख दिया। ई वन की वैल्यू ले ली दोस्तों इस ट्रायंगल से, इसमें आप ध्यान से देखें तो कॉस थीटा क्या होगा, base upon hypotenuse that is L by X. X की वैल्यू आप जानते हैं root L square plus X square, sorry R square हो जाएगा। तो हम ये कॉस थीटा की वैल्यू पुट कर दिए यहाँ पे दोस्तों, K into Q into two L आ गया, ये हमने लिख दिया। नीचे देखो इसको आप लिख सकते हैं R square plus L square की पावर वन बाई टू, और वन ऑलरेडी था तो one plus one by two क्या हो गया, थ्री बाई टू।
आई होप आपको ये सारी बातें क्लियरली समझ में आ रही होंगी। बेसिक फंडामेंटल है, बेसिक मैथ्स है। चलिए दोस्तों क्विकली हम लोग रिवाइज कर रहे हैं कि आपके रिवीजन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए चीज़ें आपको याद हो जाएं एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए। देखिए दोस्तों तो क्या हो गया यहाँ पे, Q into two L, Q into two L, Q into two L को हमने लिख दिया P, K को K, K लिख दिया, तो ये हमारी डेरिवेशन आ गई। दोस्तों एक इंटरेस्टिंग बात ध्यान रखना कि Electric field जो होती है वो Electric field की डायरेक्शन हमारी आई है नेगेटिव आई, और अगर डायपोल की डायरेक्शन आप ध्यान से समझें तो negative charge to positive plus आई है। तो Electric field और Electric field और Electric dipole के बीच में एंगल 180 डिग्री एंटी पैरेलल है, ये भी ध्यान रखना, कभी कभी एग्जाम से पूछ लेता है। एक स्पेशल कंडीशन मान ली कि आर बहुत बड़ा है एल से, तो R square is very very greater than L square, तो आप आर को एल को नेग्लेक्ट कर सकते हैं। एल को नेग्लेक्ट करेंगे, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, आर क्यूब आ जाएगा, तो K P by R cube आ जाएगी Electric dipole के थ्रू उसके इक्वेटोरियल पॉइंट पे। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। शॉर्ट वीडियो चार पाँच मिनट की वीडियो की फॉर्म में डेरिवेशन का एक नई सीरीज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें हम पूरी फिजिक्स के इंपॉर्टेंट डेरिवेशंस को, कंसेप्ट्स को कवर करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करना, दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.